Republic TV के एडिटर Arnab Goswami और महाराष्ट्र सरकार के बीच लड़ाई अब सुप्रीम कोर्ट में चल रही है। Arnab Goswami से डरकर उद्धव सरकार ने अर्नब को कोर्ट में घसीटने की धमकी दी थी, लेकिन एक केस में महाराष्ट्र सरकार को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। विशेषाधिकार नोटिस के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पहुंचने की वजह से तेरह अक्टूबर को Arnab Goswami को लेटर लिखने और डराने को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र विधानसभा के सचिव को अवमानना का नोटिस जारी किया है। साथ ही कोर्ट ने इस मामले में गोस्वामी की गिरफ्तारी पर रोक लगा दी है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray की आलोचना को लेकर महाराष्ट्र विधानसभा के सचिव ने Arnab Goswami के खिलाफ विशेषाधिकार नोटिस जारी किया था। सुप्रीम कोर्ट ने विधानसभा के सचिव को दो सप्ताह बाद इस केस की अगली सुनवाई के दौरान कोर्ट में हाजिर रहने को कहा है। तब तक कोर्ट ने इस मामले में गोस्वामी की गिरफ्तारी पर रोक लगा दी है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये लेटर गंभीरतापूर्वक न्याय प्रशासन में दखल देने वाला है, क्योंकि इसमें कोर्ट जाने को लेकर गोस्वामी को धमकाया गया है। जस्टिस ए एस बोपन्ना और जस्टिस वी रामा सुब्रमण्यम ने इस लेटर को चौंकाने वाला बताया है। कोर्ट की माने तो इस लेटर के माध्यम से अर्नब को डराने की कोशिश की गई है, क्योंकि उसने कोर्ट का रुख किया और उसे ऐसा करने को लेकर जुर्माने की धमकी दी गई। कोर्ट ने आगे कहा कि विधानसभा को यह समझने की सलाह दी जानी चाहिए थी कि कोर्ट जाने का अधिकार संविधान के अनुच्छेद बत्तीस के तहत मौलिक अधिकार है। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में सहायता के लिए अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल को नोटिस जारी किया है। गोस्वामी के वकील हरीश साल्वे ने तेरह अक्टूबर को लिखे गए लेटर को कोर्ट के सामने पेश किया। साल्वे ने Arnab Goswami की पत्नी की ओर से शपथ पत्र के साथ आवेदन दिया, क्योंकि खुद अर्नब एक दूसरे मामले में जेल में है। गोस्वामी को बुधवार को दो हज़ार अठारह के एक सुसाइड मामले में गिरफ्तार कर लिया गया था। माना जा रहा है कि महाराष्ट्र सरकार के लिए यह बहुत बड़ा झटका है। हालांकि अर्नब से बदला लेने के लिए एक दूसरे मामले में मुंबई पुलिस और महाराष्ट्र सरकार ने अर्नब को फंसा दिया है। अब देखना होगा कि उस मामले में अर्नब को कब न्याय मिलता है। जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद तीन सौ सत्तर खत्म होने के एक साल बाद पीडीपी, नेशनल कॉन्फ्रेंस और अलगाववादियों ने विरोध शुरू कर दिया है। बीते एक साल से कश्मीर में शांति थी, क्योंकि कई स्थानीय नेताओं को नजरबंद किया गया था। हालांकि इनकी रिहाई के साथ ही एक बार फिर कश्मीर में तीन सौ सत्तर की मांग उठने लगी है। नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी प्रमुख Mehbooba Mufti दोनों ने गठजोड़ कर लिया है और लगातार देश विरोधी बयानबाजी कर रहे हैं। इन नेताओं ने गुपकार गैंग भी बनाया है, जिसका मकसद कश्मीरियों को केंद्र सरकार के खिलाफ भड़काना है। हालांकि स्थानीय नेताओं की बयानबाजी का BJP सहित कई दलों ने विरोध किया है। देश भर में दो सौ से ज्यादा बुद्धिजीवियों ने महबूबा और फारूक की देश विरोधी बयानबाजी का विरोध किया है। लेफ्टिनेंट जनरल वी के चतुर्वेदी की अगुवाई में जारी साझा बयान में कुल दो सौ सड़सठ बुद्धिजीवियों के हस्ताक्षर हैं। इनमें राजस्थान हाईकोर्ट के पूर्व मुख्य न्यायाधीश, हाईकोर्ट के नौ पूर्व न्यायाधीश और रॉ के पूर्व प्रमुख संजीव त्रिपाठी के साथ ही पूर्व सैन्य अधिकारी, पूर्व नौकरशाह, शिक्षाविद व प्रशासक शामिल हैं। इन बुद्धिजीवियों ने साफ कर दिया है कि किसी भी राजनीतिक दल से उनका कोई संबंध नहीं है, लेकिन संविधान द्वारा दी गई अभिव्यक्ति की आजादी का जिस तरह से दुरुपयोग कर राष्ट्रीय ध्वज का अपमान और दुश्मन देश के साथ मिलकर देश को तोड़ने की बात की जा रही है, उससे वो चिंतित हैं। इन लोगों का ये भी कहना है कि Mehbooba Mufti का राष्ट्रीय ध्वज की जगह पार्टी के झंडे के इस्तेमाल का बयान उन्नीस सौ इकहत्तर के राष्ट्रीय ध्वज अपमान निरोधक कानून का उल्लंघन है।
इसके लिए उन्हें तीन साल की सजा हो सकती है। इसी तरह चीन की मदद से अनुच्छेद तीन सौ सत्तर को वापस लाने का Farooq Abdullah का बयान देशद्रोह की श्रेणी में आता है। हालांकि सवाल केंद्र सरकार पर भी खड़े हो रहे हैं, क्योंकि कश्मीर को तोड़ने वाली ऐसी बयानबाजी के बाद भी ये आजाद घूम रहे हैं।
वरिष्ठ पत्रकार Arnab Goswami की गिरफ्तारी के बाद से उनके विरोधी पत्रकार हमलावर हो गए हैं। अर्नब की सफलता से जलने वाले पत्रकार अब खुलकर अर्नब पर हमला कर रहे हैं। अर्नब को ही नसीहत दे रहे हैं। मामले को लेकर वरिष्ठ पत्रकार रवीश कुमार ने भी अर्नब पर निशाना साधा है। सोशल मीडिया पर एक पोस्ट में रवीश ने लिखा है कि मुंबई पुलिस को ये साफ करना चाहिए कि पुराना मामला दोबारा से आखिर क्यों खोला गया है, ताकि लोगों को संतोष हो सके कि अर्नब की गिरफ्तारी कानून के दायरे में हुई है। रवीश कुमार ने कहा कि हर कोई अर्नब के साथ खड़ा है, लेकिन अर्नब ने कभी ऐसा नहीं किया। रवीश कुमार ने लिखा कि अर्नब की पत्रकारिता रेडियो रवांडा का उदाहरण है, जिसके उद्घोषक ने भीड़ को उकसा दिया और लाखों लोग मारे गए थे। अर्नब ने कभी भीड़ की हिंसा में मारे गए लोगों का पक्ष नहीं लिया। पिछले चार महीने से अपने न्यूज चैनल में वो जो कर रहे हैं उस पर अदालतों की कई टिप्पणियां आ चुकी हैं। तब किसी मंत्री ने क्यों नहीं कहा कि कोर्ट अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर हमला कर रहा है। दरअसल बुधवार को मुंबई पुलिस ने अर्नब को उनके घर से गिरफ्तार किया था। पुलिस की इस कार्रवाई की तमाम केंद्रीय मंत्रियों समेत ढेर सोशल मीडिया यूजर्स ने मजम्मत की। ऐसे लोगों ने इस कार्रवाई को पत्रकारिता पर हमला बताया। BJP ने मामले को लेकर महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी से मुलाकात की। हालांकि कुछ पत्रकार और बुद्धिजीवी अर्नब की गिरफ्तारी पर अर्नब को ही दोषी ठहराने में जुटे हैं।
महाराष्ट्र में उद्धव सरकार के कहने पर मुंबई पुलिस ने एक पुराने मामले के आधार पर वरिष्ठ पत्रकार Arnab Goswami को गिरफ्तार कर लिया है। अर्नब की गिरफ्तारी पर सवाल उठ रहे हैं। देश भर में अर्नब की गिरफ्तारी का जमकर विरोध हो रहा है, लेकिन एक किसान को हत्या के लिए उकसाने के आरोप में Shiv Sena सांसद अभी तक खुलेआम घूम रहा है। किसान ने बाकायदा सुसाइड नोट में Shiv Sena सांसद ओम प्रकाश राजे पर हत्या के लिए उकसाने का आरोप लगाया था। वहीं किसान का परिवार अभी भी न्याय का इंतजार कर रहा है। मृतक परिवार की मांग है कि जिस तरह पुलिस ने अर्नब के खिलाफ कार्रवाई की है, वैसे ही कार्रवाई Shiv Sena सांसद के खिलाफ करें। दरअसल पुलिस ने ओम प्रकाश राजे समेत छप्पन लोगों के खिलाफ किसान को उकसाने का मामला दर्ज किया था। आत्महत्या करने वाले किसान की पत्नी ने सीएम Uddhav Thackeray से मांग की है कि दिलीप धावले की आत्महत्या के लिए जिम्मेदार ओम प्रकाश राजे और दूसरे आरोपियों को तत्काल निपटाया जाए। किसान का परिवार एक साल बीत जाने के बाद भी जांच नहीं होने से नाराज है। किसान के परिवार की माने तो लोकसभा चुनाव के दौरान Uddhav Thackeray ने वादा किया था कि उनको न्याय मिलेगा। किसान के परिवार ने ये भी खुलासा किया है कि आत्महत्या के पांच महीने बाद पुलिस ने मामला दर्ज किया था।
लेकिन अभी तक इस संबंध में जांच शुरू नहीं हुई है। किसान आत्महत्या मामले में अभी तक कार्रवाई नहीं होने से उद्धव सरकार कटघरे में है। बड़ा सवाल है कि Shiv Sena सांसद के खिलाफ सबूत मिलने के बाद भी अभी तक कार्रवाई क्यों नहीं हुई है, जबकि फाइल बंद हो चुके मामले में अर्नब को गिरफ्तार कर लिया गया है। ऐसे में उद्धव सरकार की एक बार फिर असलियत सामने आ चुकी है। देखना होगा Shiv Sena सांसद के खिलाफ ठाकरे सरकार की पुलिस कार्रवाई कब तक करती है।
अमेरिका का अगला राष्ट्रपति कौन होगा, अभी ये तस्वीर साफ नहीं है। वोटों की गिनती जारी है। वर्तमान राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडेन के बीच कांटे की टक्कर चल रही है। अभी तक बाइडेन दो सौ तिरपन और ट्रंप दो सौ चौदह इलेक्ट्रोल वोट जीत चुके हैं। हालांकि नतीजे बाइडेन के पक्ष में जाता हुआ दिखाई दे रहा है और बाइडेन बहुमत से चंद कदम ही दूर हैं। उधर ट्रंप ने बाइडेन पर गंभीर आरोप लगाया है। ट्रंप ने बाइडेन पर चुनाव में धांधली का आरोप लगाया है और माना जा रहा है कि व्हाइट हाउस का रास्ता अब सुप्रीम कोर्ट से होकर भी गुजर सकता है। वहीं एक खबर ये भी आ रही है कि अगर ट्रंप चुनाव हार भी जाते हैं तो व्हाइट हाउस छोड़ने के लिए तैयार नहीं होंगे। रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका के राजनीतिक इतिहास में कभी ऐसा नहीं हुआ है कि किसी हारे हुए राष्ट्रपति ने व्हाइट हाउस छोड़ने से इनकार किया हो। इस बार ट्रंप के कैरेक्टर और बयानों को मिलाकर देखा जा रहा है, इसलिए कुछ आशंकाएं जरूर है। ट्रंप कई बार कह चुके हैं, सत्ता हस्तांतरण या पावर ट्रांसफर की जरूरत ही नहीं होगी, मैं व्हाइट हाउस में ही रहूंगा। इसे अब धमकी के तौर पर देखा जा रहा है। हालांकि इस मामले को लेकर जो बाइडेन पहले ही कह चुके हैं कि अगर ट्रंप व्हाइट हाउस छोड़ने के लिए तैयार नहीं होते हैं तो मिलिट्री उन्हें वहां से जबरदस्ती बाहर निकाल देगी। वहीं अभी चार राज्यों के वोटों की गिनती बाकी है और उसके बाद ही साफ हो पाएगा कि इस बार बीस जनवरी को अमेरिकी राष्ट्रपति के तौर पर शपथ कौन लेता है।
महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी सरकार बनने के बाद से ही सरकारी कामकाज में राज्य सरकार का हस्तक्षेप बढ़ गया है। सीएम Uddhav Thackeray अपने मुताबिक अधिकारियों के तबादले और पोस्टिंग कराते हैं। अब इसी को लेकर महाराष्ट्र के डीजीपी नाराज हो गए हैं। डीजीपी सुबोध जायसवाल ने महाराष्ट्र सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। उन्होंने ऐलान किया है कि अब वो महाराष्ट्र में नहीं रहेंगे और केंद्र के पास जाएंगे। डीजीपी का आरोप है कि सितंबर महीने में ही करीब पचास सीनियर पुलिस अफसरों के तबादले किए गए। इसके बाद निचले स्तर के अफसरों के तबादले भी हुए हैं, लेकिन उनसे इस बारे में कोई राय नहीं ली गई है। सूत्रों के मुताबिक बिना डीजीपी की राय को अहमियत दिए और भी कई सीनियर अफसरों के मनमाने तरीके से किए जा रहे तबादले से नाराज महाराष्ट्र पुलिस के मुखिया डीजीपी सुबोध जायसवाल ने महाराष्ट्र छोड़ने का फैसला किया है और उन्हें राज्य सरकार की तरफ से हरी झंडी भी मिल गई है। रॉ में कई सालों तक काम कर चुके सुबोध जायसवाल को नेशनल सिक्योरिटी गार्ड यानी एन एस जी के डी जी की पोस्टिंग मिल सकती है। फरवरी दो हज़ार उन्नीस में महाराष्ट्र के डीजीपी का पदभार ग्रहण किया था। गौरतलब है कि Arnab Goswami की गिरफ्तारी पूरी तरह पुलिस में राजनीतिक हस्तक्षेप और मनमानी का एक सबसे बड़ा सबूत है। Republic TV के प्रधान संपादक Arnab Goswami को दो साल पुराने आत्महत्या के मामले में गिरफ्तार करने से पहले ऑपरेशन अर्नब के तहत गुप्त व्यूह रचना की गई थी। इसकी कमान राज्य के गृह मंत्री Anil Deshmukh ने अपने हाथ में रखी थी। उन्होंने Shiv Sena, Congress और NCP की साझा सरकार की रणनीति के अनुसार Arnab Goswami को घेरा। सूत्रों के मुताबिक ऑपरेशन अर्नब को अंजाम देने और गोपनीयता बनाए रखने के लिए गृह मंत्री ने जानबूझकर डी जी पी की अनदेखी की और अपने चहेते पुलिस अधिकारियों का तबादला कर इस ऑपरेशन को अंजाम दिया और इसी से डी जी पी सुबोध जायसवाल महाराष्ट्र सरकार से नाराज हो गए हैं। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray और यूपी के सीएम Yogi Adityanath के बीच फिल्म सिटी को लेकर बहस छिड़ गई है। पिछले दिनों सुशांत की हत्या के बाद Yogi Adityanath ने यूपी में फिल्म सिटी बनाने का ऐलान किया था। योगी ने बाकायदा इसके लिए फिल्म जगत के लोगों और अधिकारियों के साथ बैठक भी की। सीएम योगी के इस फैसले से उद्धव सरकार जल गई थी। अब इस पर एक बार फिर Shiv Sena और BJP आमने सामने है। सीएम Uddhav Thackeray ने मुख्यमंत्री Yogi Adityanath को चुनौती देते हुए कहा है कि अगर हिम्मत है तो वो फिल्म सिटी को उत्तर प्रदेश में ले जाकर दिखाएं। दरअसल सिनेमा जगत से जुड़े हुए एक वेबिनार में मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray ने बोलते हुए Yogi Adityanath पर निशाना साधा है। दूसरी तरफ Uddhav Thackeray ने मुंबई फिल्म सिटी में आधुनिक सुविधाएं मुहैया करवाने का भी भरोसा फिल्म जगत को दिया है। उन्होंने कहा कि बॉलीवुड इंडस्ट्री में कई सारी समस्याएं और परेशानियां हैं, जिनको दूर करने का काम हमारी सरकार करेगी। वहीं Shiv Sena ने BJP पर आरोप लगाया कि मुंबई से बॉलीवुड को दूसरी जगह शिफ्ट करने का षड्यंत्र किया जा रहा है, लेकिन हम इसे पूरा नहीं होने देंगे। मुंबई महाराष्ट्र की आर्थिक राजधानी ही नहीं बल्कि सांस्कृतिक राजधानी भी है। Uddhav Thackeray ने यह भी कहा कि कुछ दिनों से कुछ लोगों की वजह से बॉलीवुड को बदनाम करने की भी साजिश की जा रही है, जो बेहद ही दुखद है। हालांकि Uddhav Thackeray भले मुंबई फिल्म सिटी में आधुनिक सुविधा मुहैया कराने की बात कर रहे हैं, लेकिन लॉकडाउन के दौरान हजारों फिल्म उद्योग से जुड़े लोग बेरोजगार हो गए थे, लेकिन सरकार की तरफ से कोई मदद नहीं की गई। हालांकि यूपी में फिल्म सिटी बनने से सिनेमा जगत को ही फायदा होगा, क्योंकि सीएम योगी ने कहा था कि वो देश की सबसे बड़ी फिल्म सिटी उत्तर प्रदेश में बनाएंगे। ऐसे में फिल्मी जगत को यूपी सरकार की ओर से ये बड़ी सौगात मानी जा रही है। सवाल है कि Shiv Sena को इससे क्या दिक्कत है। सीएम योगी के इस ऐलान के बाद से ही Shiv Sena BJP पर हमलावर है। Bureau report, O M H news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।